बच्चों, चैम्बरलिन के सिद्धांत के बाद हम अगला सिद्धांत देखेंगे, जेम्स जीन्स का ज्वारीय सिद्धांत। ज्वारीय सिद्धांत या टाइडल थ्योरी, इसके इस परिकल्पना को जेम्स जीन्स ने सन 1919 में प्रस्तुत किया था और इसके बाद जेफरी महोदय ने सन उन्नीस सौ उनतीस में इसे संशोधित किया है। इस सिद्धांत की प्रस्तुतिकरण के बाद ऐसे बहुत से तथ्य जो सौरमंडल में हमें देखने को मिलते हैं, इनका समाधान इस सिद्धांत में होता हुआ दिखाई देता है। जेम्स जीन्स ने पहले ही मान लिया कि ब्रह्मांड में सूर्य एक बड़ा आग का गोला था, बहुत विस्तृत था, गैस राशियों से भरपूर था। दूसरी बात इन्होंने बताई कि सूर्य के साथ एक अन्य साथी तारा भी ब्रह्मांड में था और उसके संयोग से, सूर्य के साथ साथी तारे के संयोग से सौर परिवार की उत्पत्ति होती है। तीसरी बात इन्होंने बताई कि सूर्य और जो साथी तारा था, ये दोनों के आपसी आकर्षण के फलस्वरूप वर्तमान पृथ्वी उत्पन्न हुई है। सूर्य अपनी जगह पर स्थिर था, लेकिन साथी तारा जो था यह ब्रह्मांड में परिभ्रमण कर रहा था। साथी तारा एक निश्चित पथ पर चल रहा था और वह निरंतर सूर्य के निकट आ रहा था। आगे इन्होंने बताया कि जो साथी तारा था उसका आकार और उसका आयतन सूर्य से कई गुना बड़ा था और इस प्रकार से पास आते हुए तारे के आकर्षण के फलस्वरूप सूर्य में इसका प्रभाव पड़ा और उसके फलस्वरूप उस आकर्षण के कारण सूर्य से निकले पदार्थों से ग्रहों की उत्पत्ति होती है। इस प्रकार से एक साथी तारे के आकर्षण से सूर्य से ग्रहों की उत्पत्ति का उल्लेख जेम्स जीन्स ने किया था। इन्होंने आगे विस्तार से बताया कि जब साथी तारा सूर्य के निकट आता है, जैसा बताया था कि साथी तारा बहुत बड़ा है, उसका आयतन बड़ा है और उसके कारण उसकी आकर्षण शक्ति भी अधिक थी। जब वह सूर्य के निकट क्रमशः आ रहा था तो उसके आने से सूर्य का कुछ पदार्थ उस साथी तारे के आकर्षण से ऊपर उठने लगा और वह सूर्य से थोड़ा सा बाहर आने लगा था। बच्चों, जैसा आप इस चित्र से देख सकते हैं कि कुछ पदार्थ सूर्य से निकलकर उस साथी तारे के आकर्षण से बाहर की ओर खींचने लगा। जैसे जैसे यह साथी तारा सूर्य की तरफ आगे बढ़ने लगा, वैसे वैसे इस पदार्थ की मात्रा, आकर्षण अधिक हुआ था और ये पदार्थ की मात्रा अधिक बाहर की ओर आने लगी। यह पदार्थ ठीक उसी प्रकार से बाहर आ रहा था जैसे आप देखते हैं वर्तमान में चंद्रमा की आकर्षण शक्ति से पृथ्वी का जल खींचता है। ठीक उसी प्रकार से सूर्य का कुछ पदार्थ खींचने लगा था और इसका आकार लगभग सिगार की समान दिखाई देने लगा, जिसे आगे इन्होंने फिलामेंट के नाम से संबोधित किया है। साथी तारा जैसे जैसे सूर्य के पास आने लगा, पदार्थ की मात्रा क्रमशः अधिक बाहर निकलने लगी। लेकिन ये साथी तारा सूर्य के मार्ग में नहीं था, बल्कि वह एक अलग मार्ग से निरंतर आगे की ओर बढ़ने लगा। जब साथी तारा सूर्य के बहुत अधिक निकट आया तो सूर्य से उत्पन्न जो पदार्थ, जो ज्वारीय पदार्थ है, ये पदार्थ बहुत अधिक मात्रा में बाहर की ओर निकला। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर चित्र में देख सकते हैं कि जैसे जैसे पास आया, इस पदार्थ की मात्रा बढ़ गई। पहले पदार्थ कम निकला था और फिर इसकी मात्रा थोड़ी सी अधिक हो गई थी। इस प्रकार से यह साथी तारा अपने मार्ग से आगे की ओर बढ़ जाता है। जैसे जैसे यह साथी तारा सूर्य से दूर जाने लगा, ये जो पदार्थ था यह अब धीरे धीरे कम होने लगा और कम होते होते जब साथी तारा काफ़ी दूर चला गया तो यह फिलामेंट जो है यह पूरी तरीके से सूर्य से बाहर निकल चुका था। अब, अब आप देख रहे हैं इसका आकार फिलामेंट, ये जो फिलामेंट का आकार है यह बीच में काफ़ी चौड़ा है, जबकि इसके दोनों किनारे काफ़ी सकरे हैं। और इस प्रकार से यह ज्वारीय पदार्थ सूर्य से अलग हो गया उस साथी तारे के संयोग से। साथी तारा, तारा जो है अन्यत्र कहीं चला गया, लेकिन सूर्य से निकला यह जो पदार्थ आप देख रहे हैं, यह पदार्थ अब वापस सूर्य से चूंकि बाहर निकल चुका था इसलिए वह सूर्य में जाकर नहीं मिलता। अब यह क्या हो रहा है कि यह पदार्थ सूर्य के आकर्षण में रह के सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाने लगा। तो इस प्रकार से कुछ पदार्थ सूर्य से बाहर निकल गए सूर्य से बाहर आने के बाद बाह्य ब्रह्मांड के बाह्य वातावरण में आकर के ये पदार्थ, इनमें से कुछ पदार्थों ने अलग-अलग छोटे-छोटे से भ्रूण तैयार किए और उस भ्रूण से बाकी के जो आसपास के पदार्थ है, ये पदार्थ आकर के इसमें मिलने लगे। इस प्रकार से नौ भ्रूण तैयार हुए और उससे नौ ग्रहों की उत्पत्ति होती है। साथी तारा अन्यत्र चला गया, जो सूर्य का अवशिष्ट भाग था वह सूर्य बनकर रह गया और ये जो नौ पदार्थ जो है ये नौ ग्रहों के रूप में सूर्य का चक्कर लगाने लगे थे। कुछ पदार्थ जो बचे हुए थे, इन पदार्थों को उसके आसपास के ग्रहों ने अपनी ओर आकर्षित करना प्रारंभ किया, लेकिन कुछ पदार्थों के और भी भ्रूण तैयार हुए और उनसे उपग्रह बन गए। और ये सभी उपग्रह जो है यह अपने अपने ग्रहों के साथ सूर्य का चक्कर लगाने लगे। तो इस प्रकार से जेम्स जीन्स और जेफरी ने मिलकर के यह जो सिद्धांत प्रस्तुत किया है कि एक सिगार की भांति कुछ पदार्थ बाहर आया और उससे नौ ग्रहों का विकास होता है। बच्चों, यहाँ पर हम इन ग्रहों को देखेंगे कि इसमें कई समस्याओं का समाधान भी हमें इस प्रकार की उत्पत्ति से मिलता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ग्रहों का आकार कैसा है। सूर्य के निकट के ग्रह बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल छोटे ग्रह है। इनका आकार क्रमशः बढ़ रहा है। यदि हम मंगल को अपवाद के रूप में छोड़ दें तो ये क्रमशः बढ़ती अवस्था में है। फिर बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, ये ग्रह बृहस्पति सबसे बड़ा, फिर शनि, फिर अरुण, वरुण, ग्रहों का बीच के ग्रह बड़े हैं और उसके दोनों तरफ छोटे ग्रहों का आकार है। तो इस प्रकार से जो ग्रहों का आकार और ये जो ग्रहों का क्रम है, यह क्रम इस सिगार की भांति स्पष्ट हो रहा है। जैसे सिगार बीच में चौड़ा था तो बीच के ग्रह बड़े बने हैं और किनारे में छोटे-छोटे ग्रहों का क्रमशः विकास हुआ है।
फास्ट फास्ट बहुत तेज जा रहे हैं।
तो इस प्रकार से जो वर्तमान ग्रहों का क्रम और आकार है, यह जेम्स जीन्स और जेफरी के इस परिकल्पना से बहुत मिलता जुलता है। दूसरी जो समस्या का समाधान हुआ है, उपग्रहों का आकार और उपग्रहों का क्रम, यह भी वर्तमान परिस्थिति के अनुसार है।
जो उपग्रहों का आकार है, यह भी बीच के उपग्रह बड़े और किनारे के उपग्रह छोटे। तो इस प्रकार के बृहस्पति और शनि के उपग्रह देखने को मिलते हैं। तो इस प्रकार से उपग्रहों का आकार और क्रम यह भी वर्तमान जो ग्रह प्रणाली है इसके अनुसार है। तीसरी जो विशेषता इसमें देखने को मिली कि उपग्रहों की संख्या बड़े ग्रह के अधिक उपग्रह बने हैं, उनकी संरचना भी ठीक ग्रहों के अनुरूप हुई है। जैसे बुध और शुक्र के कोई उपग्रह नहीं, लेकिन पृथ्वी का जो उपग्रह चंद्रमा है वह भी ठोस पदार्थों से निर्मित है, जबकि जो बृहस्पति और शनि के और आगे के उपग्रह है, इन उपग्रहों की संरचना में ठोस पदार्थों की कमी और वायव्य पदार्थों की भरपूर अधिकता है। इसके बाद जो ग्रह स्वयमेव परिभ्रमण कर रहे हैं और उसके साथ सूर्य का परिक्रमण कर रहे हैं, तो हम ये देखते हैं कि सूर्य के परिक्रमण में सभी ग्रह अपने अपने ऑर्बिट में, अपनी अपनी कक्षा में यह सूर्य का चक्कर लगा रहे हैं, ये एक दूसरे की कक्षा में नहीं आते। उसके साथ ही सूर्य के आकर्षण के कारण ये सभी ग्रह स्वयं अपने अपने अक्ष पर झुके हुए हैं। बच्चों, आप यहाँ पर इस सारणी से देख सकते हैं कि प्रत्येक ग्रह सीधा नहीं है, बल्कि वह अपने अक्ष पर कुछ अंश झुका हुआ है। ये सारणी से आप स्पष्ट समझ सकते हैं। जैसे आप जानते हैं कि पृथ्वी अपने अक्ष पर, अपनी कीली पर साढ़े तेईस अंश झुकी हुई है। तो इसी प्रकार से सभी ग्रहों का झुकाव भी इस से समझ में आता है। फिर जो साथी तारे के आकर्षण से जो सूर्य से निकला हुआ जो पदार्थ था, इस पदार्थ का आकार प्रारंभ में कम था, फिर चौड़ा हुआ और फिर कम पदार्थ निकला। तो इसका जो आकार है वर्तमान ग्रहों की स्थिति के बिल्कुल अनुरूप है। बीच का ग्रह चौड़ा और किनारे के ग्रह जो है सूर्य के पास का या सबसे दूर का जो ग्रह है ये काफ़ी छोटे ग्रह है। तो उसी के अनुरूप और उसी अनुपात में ग्रहों की संरचना होती है। तो ये सभी बातें जेम्स जीन्स और जेफरी का ये जो सिद्धांत है इसको पूरी तरीके से उसके अनुसार है, उसके अनुरूप है, उसको मान्यता प्रदान करता है।
तो ग्रहों की ये जो वर्तमान संरचना है, इसमें काफ़ी मान्यताएँ लंबे समय तक, बच्चों लगभग डेढ़ सौ वर्ष तक इनके जो यह सिद्धांत है, इसको मान्यता मिलती रही। लेकिन बाद में कई ऐसे सिद्धांत भी सामने में आए जिससे इनकी मान्यता धीरे-धीरे कम होने लगी। ग्रहों का और उपग्रहों का जो क्रम और जो आकार है, यह भी वर्तमान ग्रह के अनुसार है। तो इस प्रकार से ग्रहों की परिभ्रमण गति जो है, यह इसको भी यदि हम देखें तो प्रत्येक ग्रह अपने अपने अक्ष में घूम रहा है और प्रत्येक ग्रह अपने अक्ष में कुछ न कुछ झुका हुआ है। यह सूर्य की आकर्षण शक्ति का प्रभाव है। उसके साथ ही ग्रह एक निश्चित ऑर्बिट में, एक निश्चित कक्षा में सूर्य का परिक्रमण कर रहे हैं और ये एक दूसरे की परिक्रमण स्थिति में नहीं जाते, अर्थात एक दूसरे की कक्षा में नहीं जाते। तो यह भी इस सिद्धांत से स्पष्ट होता है। और इस प्रकार से जो साथी तारे के आकर्षण से जो पदार्थ बाहर निकले हैं, इन पदार्थों के निकलने का जो स्वरूप है, अर्थात प्रारंभ में कम पदार्थ बाहर निकले हैं और बाद में जब साथी तारा निकट था तो अधिक पदार्थ बाहर निकले और जैसे जैसे साथी तारा दूर चला गया पदार्थ फिर से कम हो गए। तो ये जो फिलामेंट या सिगार के आकार में ये जो पदार्थ बाहर निकला है और उससे ग्रहों की जो रचना हुई है, अर्थात सूर्य के निकट और सबसे दूर का ग्रह छोटा है और बीच के ग्रह क्रमशः बढ़ते क्रम के हैं, तो यह भी इस सिद्धांत से स्पष्ट होता है। तो इस प्रकार से इन्होंने अपने सिद्धांत में ऐसी कई बातों को रखा है जो इस प्रकार से इन्होंने अपने सिद्धांत में जो बातों को प्रस्तुत किया है वो इनके सिद्धांत को आधार प्रदान करता है। बच्चों, ये तो इन्होंने अपने एक सिद्धांत की प्रस्तुति दी, लेकिन इनका सिद्धांत भी लंबे समय तक तो लोगों ने उसकी काफ़ी प्रशंसा की है, किंतु बाद में इसका भी मूल्यांकन किया गया, इसकी भी आलोचनाएँ हुई है। और आलोचना में सबसे पहली बात यह कही गई कि जो साथी तारा लगभग पास में आ रहा था, वह तारा अब कहाँ चला गया, वह दूसरी बार सूर्य के करीब क्यों नहीं आया। यह बात जो जेम्स जीन्स ने कही है वह पुनः इसका उत्तर वो नहीं दे सके कि साथी तारा दोबारा क्यों नहीं आता है। दूसरी बात इन्होंने बताई कि सूर्य का जो व्यास है उससे ग्रहों की दूरी पर्याप्त अधिक है। जितना सूर्य का व्यास है उससे लगभग 500 गुना दूर बृहस्पति ग्रह है। और यदि हम नेपच्यून को देखें तो वह लगभग 3000 गुना दूर स्थित है। यदि हम एक फिलामेंट से ग्रहों की उत्पत्ति मांगते हैं तो यह फिलामेंट क्या इतने दूर तक विस्तृत हो चुका था? इस आधार पर तो ऐसा लगता है कि फिलामेंट पास-पास ही था, इसलिए ग्रहों को इतने दूर नहीं जाना चाहिए। तो इस बात को बाद में जेम्स जीन्स और जेफरी ने स्वीकारा भी था, किंतु वह उस पर संशोधन नहीं कर पाए थे। तीसरा जो मूल्यांकन हुआ है कि पदार्थों का घनीभवन कैसे हुआ। जो सूर्य से निकले पदार्थ थे उसमें तापमान अधिक था और अधिक तापमान के कारण ये पदार्थ बिखर जाने चाहिए, लेकिन इनका घनीभवन होकर के ये ग्रहों के रूप में परिणित हुए हैं। ऐसा जेम्स जीन्स ने जो बताया है और जेफरी ने इसका समर्थन किया है, इसका घोर मूल्यांकन हुआ या इसकी आलोचनाएं हुई और उसके बाद इस सिद्धांत के बाद और भी सिद्धांत सामने में आते हैं।